हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, BA BSc BCom foundation course के अंतर्गत 3rd year में English Language वाली सीरीज में एक और नए टॉपिक पर आज हम चर्चा करेंगे homophones. और homophones वाले टॉपिक से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हो सकते हैं उन सब पर आज हम डिस्कस करेंगे एमसीक्यू फॉर्मेट, एमसीक्यू फॉर्मेट में, ठीक है ना। तो एमसीक्यू फॉर्मेट में ही आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। तो, अ, बेसिकली जो हमारी सीरीज कंप्लीटली चल रही है एमसीक्यू सीरीज ही है। तो आइए शुरू करते हैं। और जैसा कि कल वाले सेशन आप लोगों को याद ही होगा, कल के सेशन में हमने क्या डिस्कस किया था दोस्तों, होमोनिम्स को डिस्कस किया था। और वहां पर हमने ये भी समझा था कि होमोनिम्स के दो पार्ट और होते हैं, homophones और होमोग्राफ। क्लियर है? तो और ये भी बताया था मैंने आपको कि कल होमोनिम्स समझने के साथ ही साथ में एक लेक्चर आपका homophones पर और एक लेक्चर होमोग्राफ पर सेपरेटली आने वाला है, ताकि आपकी कंफ्यूजन हमेशा के लिए खत्म हो जाए। आगे बढ़ूं उससे पहले मैं उन दोस्तों को एक बार फिर से बोल दूं जिनके एग्जाम आज हो चुके हैं, है ना। english के एग्जाम, I think कि english का पेपर आप लोगों का कल था, ठीक है। और आज जो है, व्यक्तित्व विकास वाला I think कि पेपर था। तो दोस्तों एक यूनिवर्सिटी का मात्र भी एग्जाम हुआ है, बाकी अन्य यूनिवर्सिटियां भी चल रही है। तो उन सभी बच्चों के लिए सीरीज जो है, बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। कोशिश तो कर रहे थे कि आपके एग्जाम से पहले जो है सीरीज कंप्लीट हो जाए, लेकिन नहीं हो पाई। तो बेसिकली एक ही यूनिवर्सिटी के अभी एग्जाम हुए हैं, बाकी यूनिवर्सिटी को अभी आने वाले हैं और चल भी रहे हैं। तो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिनके एग्जाम नहीं हुए हैं उनके लिए पूरी तरह से बेनिफिशियल होने वाली है। तो ध्यान दें दोस्तों, प्लेलिस्ट पर, प्लेलिस्ट में भी हमारे द्वारा जो है बीए के ऑलमोस्ट सभी विषय पढ़ाए गए हैं, पूरे विस्तार से पढ़ाए गए हैं। तो एक बार प्लेलिस्ट को जाकर के विजिट जरूर करें, वहां पर आपको आपके सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो कल वाले सेशन में हमने चर्चा की थी होमोनिम्स की, और इसके दो अन्य पार्ट भी हमने बताए थे कि एक होता है आपका होमोफोन और एक होता है होमोग्राफ, ठीक है ना। तो यहां पर हमने कल, अब मैं थोड़ा सा शॉर्ट में बता दूं आप लोगों को अभी भी, होमो का मतलब यहां पर होता है समान, होमो का मतलब होता है समान, ठीक है ना, समान। और निम का मतलब होता था यहां पर नेम। तो होमोनिम का कंप्लीट नाम क्या हुआ कि एक समान नाम, ठीक है। अब एक समान नाम और नीचे कुछ लिखा हुआ है, देखिए, same sound and same spelling but not a same meaning. मतलब क्या हुआ कि होमोनिम वो सभी शब्द होंगे जो कहने में अर्थात, अर्थात कि प्रोनाउंसिएशन उनका एक जैसा निकलता हो, हो सकता है स्पेलिंग भी एक जैसी आती हो लेकिन अर्थ अलग अलग आएगा, डिफरेंट आएगा, वो सभी वर्ड जो है होमोनिम्स कहलाते हैं, पहली बात। दूसरा अगर हम बात करें होमोफोन की, तो होमो that means समान और फोन that means की साउंड, तो एक समान साउंड वाले, तो homophones वो वर्ड होंगे जिनका साउंड एक जैसा होगा, अर्थात कि प्रोनाउंसिएशन जब आप शब्दों को बोलेंगे तो बोलने में दोनों एक जैसे लगने चाहिए। जैसे एग्जांपल दिया गया है नो, नो that means की जानना, और नो दैट मीन्स नहीं। तो दोनों को बोलने में साउंड जो है एक जैसा निकल रहा है, लेकिन जबकि दोनों वर्ड की स्पेलिंग भी अलग है और अर्थ भी अलग अलग है। क्लियर है? तो जिन शब्दों का साउंड एक जैसा निकलता हो उसे हम क्या कहेंगे? होमोफोन कहेंगे। अब इस तरफ आ जाइए, अब आइए जरा होमोग्राफ पर आ जाइए। तो होमोग्राफ का मतलब यह हुआ एक समान, एक समान स्पेलिंग, ठीक है ना। ग्राफ का मतलब होता है दोस्तों लिखना, ग्राफ का मतलब होता है लिखना। तो एक सेम स्पेलिंग, देखिए स्पेलिंग इसमें सेम होगी, स्पेलिंग इसमें सेम होगी, होमोग्राफ वाले वर्ड में स्पेलिंग एक जैसी होगी, जबकि साउंड और अर्थ दोनों ही अलग-अलग होंगे। आप एग्जाम्पल में इन वर्डों को भी देख सकते हैं। इन सभी कंप्लीटली मैंने कल वाले सेशन में आपको पूरे विस्तार से समझाया था, इसमें लगभग पांच से सात मिनट इस वाले स्लाइड पर लिया था, ठीक है ना। तो कल वाले सेशन में आपको ये स्लाइड जरूर याद होगी। तो एक सामान्य रूप से मैंने आप लोगों को बता दिया होमोनिम, होमोफोन और होमोग्राफ। तो आज वाला सेशन हमारा होमोफोन पर हो रहा है, कल हमने होमोनिम पर क्लास ले ली है और नेक्स्ट डे जो क्लास आने वाली है वो होमोग्राफ पर लेकर के आएंगे। छोटे छोटे सेशन होने वाले हैं, क्लियर है। चलिए आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये आपका सिलेबस है, एक बार सिलेबस को भी देख लीजिएगा। टॉपिक वाइज टॉपिक जो है सभी टॉपिकों को हम अपनी सीरीज में इंक्लूड कर रहे हैं, एक भी टॉपिक छूटेगा नहीं। हर एक टॉपिक से संबंधित एमसीक्यू क्वेश्चन हम इस सीरीज में लेकर के आएंगे। जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया है ना कि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा अगर आपने इस वाली सीरीज को लेक्चर नंबर फर्स्ट से अटेंड कर लिया तो सभी क्वेश्चनों का अच्छे से रिवीजन लगा लिया पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद में, तो गारंटी लेता हूं दोस्तों एक भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर नहीं जाएगा। लेकिन शर्त यही है कि आपको जितने भी मैं आपको क्वेश्चन आंसर दे रहा हूं उनको केयरफुली आपको उनको अटेंड करना होगा। चलिए शुरू करते हैं, लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन homophones का। क्लियर है? अब मैं उम्मीद आप लोगों से कर सकता हूं ना कि होमोनिम, होमोफोन और होमोग्राफ इन तीनों में जो डिफरेंस है वो आप लोग अच्छे से समझ चुके हैं। कल जब हम बात कर रहे थे होमोनिम की तो वहां पर देख रहे थे कि उन वो ऐसे शब्द हैं जिसमें साउंड भी एक जैसा हो सकता है और स्पेलिंग भी एक जैसी हो सकती है। लेकिन अब चूंकि हम बात करने वाले हैं होमोफोन पर, और होमोफोन का होमोफोन वो शब्द होते हैं, वो वर्ड होते हैं जिनका साउंड एक जैसा होता है, सिर्फ साउंड एक जैसा होता है, स्पेलिंग और अर्थ अलग अलग होते हैं। जैसे क्वेश्चन देखिए, which word is a homophone for flower. क्या है? फ्लावर। तो फ्लावर का होमोफोन पूछा गया है कि फ्लावर का चार आपको चार वर्ड दिए गए हैं, ये चार वर्ड है, इनमें से पूछा गया है कि फ्लावर का होमोनिम, माफ कीजिएगा, होमोफोन कौन सा वर्ड है। मतलब जिनका अब इस होमोफोन बोला उसने, तो इसका मतलब हमें क्या ढूंढना है इसमें, सिर्फ इसका साउंड चेक करना है, प्रोनाउंसिएशन चेक करना है। जिस वर्ड की प्रोनाउंसिएशन फ्लावर वाले वर्ड से मैच हो जाएगी वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए कहता है फ्लावर, दूसरा है फ्लोर, फ्लेयर, फ्लू।
ठीक है, तो दोस्तों यहां पर अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे, ध्यान से प्रोनाउंसिएशन मतलब साउंड पर अगर ध्यान से फोकस करेंगे ना, तो आपको ऑप्शन ए में इसका आंसर नजर आ जाएगा, फ्लावर, फ्लावर। ठीक है, तो फ्लावर, फ्लावर, इस फ्लावर को भी हम कभी फ्लावर नहीं बोलते, इसमें भी डब्ल्यू हल्का सा साइलेंट होता है, डब्ल्यू साइलेंट हो जाएगा, फ्लावर बोलते हैं डायरेक्टली, फ्लावर। ठीक है, और इसी तरह से ऑप्शन ए को बोलिए आप फ्लावर, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, आटा। ठीक है, तो एक फ्लावर, एक फ्लावर तो आपका ये फूल हो जाता है और वहीं दूसरा फ्लावर क्या है आपका, आटा है। दोनों का अर्थ अलग अलग है, दोनों की स्पेलिंग अलग अलग है, ओनली साउंड एक जैसा होने के कारण ये वर्ड इसका मतलब फ्लावर अर्थात आटा फूल का क्या बन गया, होमोफोन बन गया। अब एक बात यहां पर यह भी याद रखिए, एग्जाम में हो सकता है शब्दों को पलट दिया जाए, क्वेश्चन में आपसे फ्लावर की अपेक्षा फूल की जगह आटा भी रखा जा सकता है और ऑप्शन में ये फ्लावर डाल दिए जाए तो आपको चूज कौन सा फ्लावर ही करना होगा। क्लियर है? आइए अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं। ये अगर सीरीज आप पहली बार भी देख रहे हैं ना तो भी आप टेंशन ना ले, कंप्लीट आगे चलते चलते आपको पूरी सीरीज समझ आने वाली है। अब इस जो तीन लेक्चर हो रहे हैं तो दोस्तों, ये वाले तीन लेक्चर होमोनिम, होमोफोन और होमोग्राफ, इनमें से अगर एक सेशन भी आपको आपने अच्छे से देखकर अच्छे से समझ लिया ना तो तीनों अपने आप समझ आ जाएंगे आप लोगों को, है ना। और इन तीनों सेशनों की एक और सबसे बड़ी खासियत है कि अगर आपको english नहीं भी आती है तो भी आपको डरने की जरूरत नहीं है। सिर्फ इतना रिक्वायर्ड है कि आपको सिर्फ english पढ़नी आनी चाहिए। अगर english पढ़नी भी आती है ना तो भी आप इन क्वेश्चनों के आंसर एग्जाम में एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेटी के साथ लगा पाओगे, एक्यूरेसी के साथ लगा पाओगे, करेक्ट लगा पाओगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर वेट का पूछा गया है, वेट का होमोफोन क्या है, वेट का होमोफोन क्या है। सेम चार वर्ड आपको फिर से दिए जाएंगे, वेट, वे, when, wait. इन चारों में से आपको बताना है कि वेट का होमोफोन कौन सा है, सेम साउंड कौन सा वर्ड निकालता है। एक है वेट, देखिए इसको ध्यान से पढ़िए क्या लिखा हुआ है, वेट, क्या बोलते हैं, वेट, ठीक है ना। अब ऑप्शन ए को देखिए वेट, दूसरा वे और वेन, इन दो को तो काट दीजिए, ये साउंड अलग ही निकाल रहे हैं। एक आता है आपका वेट, ठीक है, वेट। तो दोस्तों यहां पर जो आई दिख रही ना आपको वेट में, ये आई जो दिख रही ना, इस आई का हल्का साउंड निकलता है और वही साउंड आपको डब्ल्यू ए I T के साथ भी आता है, मतलब कि वेट करना मतलब रुकना, ठीक है। तो यहां पर आपका वेट का जो होमोफोन होगा, होमोफोन वर्ड हो जाएगा आपका वेट, अर्थात रुको, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्योंकि अगर आप पिक्चर के माध्यम से भी देखना चाहे तो एक वेट होता है, एक वेट है ना, सिर्फ ये मशीन को मत देखिए कि वेट कर रहे हैं, वेट करने वाली मशीन नहीं, बल्कि वेट जिसे हम वजन बोलते हैं। और एक है इंतजार करना, एक है इंतजार करना।
क्लियर है? तो ये इंतजार करना। तो पिक्चरों के माध्यम से भी आप अगर इनको ध्यान से देख लोगे ना तो भी आपका ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा और एक एक ऑप्शन गारंटी के साथ आप लोगों को याद रहने वाला है, कुछ भी नहीं भूलेंगे आप। ये सारी की सारी स्लाइड आपको एग्जाम के टाइम पे अपने आप याद आएगी। कैसे याद आएगी? जब भी आप क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन देखोगे ना, एग्जैक्टली आपको ये स्लाइड याद आ जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है which word is a homophone for night. क्या नाइट? नाइट का मतलब क्या होता है पहले तो आप ये समझ लीजिए। नाइट का मतलब होता है यहां पर नाइट, जबकि यहां पर के क्या है, साइलेंट है, है ना, के साइलेंट है। नाइट का मतलब होता है विशेष अधिकारों से सुसज्जित कोई व्यक्ति, विशेष अधिकारों से सुसज्जित कोई व्यक्ति। आपने जब देखिए इंडिया में जब ब्रिटिश सरकार थी तो आपने देखा होगा कि ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश सरकार यहां के या ब्रिटिश के कुछ लोगों को नाइट की उपाधि दिया करती थी, नाइट की उपाधि दिया करती थी, है ना। नाइट की उपाधि मतलब ये कि राजा से या रानी से, इनके माध्यम से या जो भी शासक है, शासक के द्वारा किसी व्यक्ति विशेष को कुछ विशेष अधिकार दिए गए हो, एक विशेष पद दिया गया हो, उसे हम बोलते हैं नाइट। क्लियर है? तो नाइट की उपाधि, इसीलिए यहां पर मैंने हिंदी वर्ड लिखा है सामंत, क्योंकि भारत में जो सामंत थे वो भी क्या थे, विशेष अधिकारों से सुसज्जित थे ना, उनके पास विशेष अधिकार थे आम जनता की अपेक्षा। ठीक है, तो जो नाइट है ना, ये नाइट उन्हीं लोगों को दर्शाता है। अब इस नाइट का हमें होमोफोन निकालना है, क्या होगा? ये चार वर्ड आपके सामने है, नाइट, नाइट, ने और नाई। कौन सा होगा बताइए? एग्जैक्टली दोस्तों यहां पर जो आपका राइट आंसर होगा ना, ये नाइट होगा। ठीक है, ये नाइट होगा। इसको हम नाइट, इसका होमोनिम मैं आपको आगे समझाने वाला हूं, देखिए ध्यान से सुन, देख लेना इसको भी। यहां पर नाइट में के साइलेंट है, ठीक है ना, के साइलेंट है, और अगर आप इस के को हटा देते हो, अब चूंकि बोलने में साउंड में तो हम पहले ही के को हटा चुके हैं, साइलेंट कर दिया है, तो स्पेलिंग नाइट ही आ रही ना डायरेक्टली, और यहां पर स्पेलिंग आप नाइट के स्पेलिंग चेक कीजिए रात की, तो उसकी भी सेम स्पेलिंग है। तो ऐसे कॉमन सेंस लगा के भी आप अपना आंसर निकाल सकते हो, और एग्जैक्टली इसका राइट आंसर यही होगा। तो एक नाइट सामंत जो विशेष अधिकारों से सुसज्जित व्यक्ति है, ठीक है, जिसे किसी शासक के द्वारा किसी व्यक्ति को कुछ विशेष अधिकार दे दिए जाते हैं, और एक नाइट है आपकी। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सेल। सेल आपने कभी तो टेंथ क्लास में तो साइंस पढ़ा ना, सभी ने पढ़ा, चाहे आपका बीए ही क्यों ना हो, टेंथ क्लास में भी आप लोगों ने कम से कम साइंस तो पढ़ा ही होगा। वहां पर ही आप सेल अर्थात की कोशिकाओं के बारे में पढ़ चुके हैं।
पढ़ चुके हैं ना, सेल कोशिकाओं के बारे में पढ़ चुके, किसने नहीं पढ़ा, सबको जानता कोशिकाओं के बारे में। तो सेल जो है ये कक्ष जो बोला गया है ना, ये सेल, आप सेल भी अलग अलग, जैसे कि एक पूरा एक जैसे जेल होती है तो जेल में जो अलग अलग कमरे बनाए जाते हैं कैदियों को रखने के लिए, उसको क्या कहा जाता है, उसको सेल ही कहा जाता है, यही वाला सेल कहा जाता है। और हमारे शरीर की अगर बात करें तो वहां पर कोशिकाओं को भी सेल कहते हैं हम लोग, ठीक है। दोनों में से किसी को भी आप एग्जाम्पल में ले लीजिए। तो इसका होमोफोन पूछा गया है, मतलब सेम साउंड निकालने वाला। चार वर्ड दिए गए हैं, एक है S E double L sell, एक है S A I L sail, seller और सेलो। तो ये दो वर्ड तो किसी काम के नहीं है। तो हर एक क्वेश्चन में ना दो वर्ड तो ऐसे ही होंगे जो आपको कंफ्यूज नहीं करेंगे, उनको आप आसानी से फिफ्टी फिफ्टी कर सकते हैं। कौन बनेगा करोड़पति जैसे फिफ्टी फिफ्टी करने का जो एक चांस होता है ना, सेम टू सेम आपके साथ भी लागू होता है। हर एक एमसीक्यू क्वेश्चन जितने भी आते हैं ना, उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें से दो क्वेश्चन आप आसानी से हटा सकते हैं। जब कभी कंफ्यूजन वाला समय आए ना, तो सबसे पहले आपको यही करना चाहिए, उस क्वेश्चन के साथ पहले फिफ्टी फिफ्टी खेल लीजिए, दो ऑप्शनों को पूरी तरह हटा दीजिए, जो आपको लगता है कि ये तो हो ही नहीं सकते उनको हटा दीजिए। फिर आपका कंपटीशन सिर्फ दो शब्दों के बीच में अटका रहेगा, उन दो में से फिर आप अपना कॉमन सेंस लगा करके चूज कीजिए कि कौन सा राइट आंसर आपका हो सकता है और सेम आपका इसके अंदर होने वाला। देखिए फिफ्टी फिफ्टी अगर हम करते हैं तो इसको हम पूरी तरह से हटा देते हैं, दो ऑप्शनों को सी और डी को हमने पूरी तरह हटा दिया क्योंकि ये हो ही नहीं सकता, सेम साउंड प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। उसके बाद बचते हैं आपके ये सेल और सेल, सेल और सेल, ठीक है। तो यहां पर सेल में, सेल में जो है ये आई का साउंड अलग से ही यहां पर प्रोनाउंसिएट हो रहा है, जबकि ऊपर सेल में सी और एस का यहां पर डिफरेंस आ रहा है ओनली, जबकि बोलने में साउंड में दोनों का एक ही मुंह से एक ही शब्द निकल रहा है स, ठीक है ना। तो सेल और ऑप्शन ए को ध्यान से देखिए, सेल दोनों सेम है, आप ऑप्शन आपका ए ही होगा। पिक्चर के माध्यम से आप देख सकते हैं, एक सेल है आपके शरीर की विभिन्न कोशिकाएं, आपके शरीर की विभिन्न कोशिकाएं, और एक सेल है आपका बेचा हुआ माल, बेचना, ठीक है। कोई कंफ्यूजन यहां तक नहीं है ना, सब स्मूथ चल रहा है। अगर स्मूथ चल रहा है तो सेशन को लाइक भी करते चले यार, सभी लोगों से कह रहा हूं मैं, जिन्होंने भी, भी लाइक नहीं किया ना, सभी लाइक करते हुए चले सेशन को, आगे चल के भूल जाते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट है which word is homophone for two, two, और ये तो मैंने होमोनिम के समय में भी आपको बताया थे। तीन वर्ड चलते हैं, मैं यही बता देता हूं स्टार्टिंग में ही, तीन वर्ड चलते हैं, टू, टू और एक है आपका टू। ये टू तीनों ही एक दूसरे के होमोफोन है, होमोग्राफ नहीं है, याद रखिएगा। हर एक होमोग्राफ जरूरी नहीं है कि वो होमोफोन हो, और होमोफोन भी जरूरी नहीं है कि वो होमोग्राफ बन जाए, लेकिन ये बात याद रखिए कि होमोफोन और होमोग्राफ दोनों ही होमोनिम्स होते हैं।
ठीक है ना। इस प्रकार का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, इसलिए ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। तो यहां पर टू का होमोफोन पूछा जा रहा है आपसे, ऑप्शन में आपको वर्ड दिए गए हैं, फिफ्टी फिफ्टी आप खेलेंगे तो देखिए, ठीक है, टू टू और टू दोनों में कोई कॉम्बिनेशन नहीं बनता है, हटा दिया दोनों को। अब दो वर्ड बचते हैं टू और टू। अब ये हम अच्छे से जानते हैं कि ऑप्शन ए टू भी हमारा राइट आंसर है क्योंकि ये भी इसका होमोफोन है, और ऑप्शन बी टू ये भी होमोफोन है क्योंकि साउंड तीनों का सेम प्रोड्यूस होता है, टू टू और टू सेम प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए इसका अगर आप ऑप्शन बी को टिक मारते हैं तो भी आपका आंसर राइट होगा, और ऑप्शन ए को टिक मारते हैं तो भी आपका आंसर राइट ही होने वाला है, गलत नहीं होगा। तो ए और बी दो में से कोई सा भी आप चूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में रिट का, रिट का जो है होमोफोन पूछा गया आप लोगों से। चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट, रेट, राइट और राइट, ठीक है। तो यहां पर इसका राइट आंसर बेसिकली मैंने आपको ए दिया है। अब देखिए ध्यान से दोस्तों, अब यहां पर ऑप्शन जो बी है ना, ये ऐसी गलती कभी भी एग्जामिनर नहीं करेगा जैसी हमारे पीपीटी बनाने वालों ने कर दी है। सेम वर्ड नहीं डालेगा, ये बात याद रखिएगा, सेम वर्ड नहीं डालेगा। यहाँ सेम वर्ड भी सेम है, स्पेलिंग सेम है, साउंड सेम है, मीन भी सेम है, तो ऐसा कोई वर्ड नहीं होता है। तो ये बाय मिस्टेक मान लीजिए ऑप्शन बी को, अन्यथा राइट आंसर तो हमारा यही हो जाता। तो स्पेलिंग अर्थ सबको तो सेम मिल रहा है, तो राइट ऑप्शन इसी को चुन लीजिए, तो ऐसा नहीं होगा। बल्कि जो ये राइट है, ये राइट है जिसका मतलब होता है ट्रेडिशन, संस्कार, है ना, उसको हम बोलेंगे राइट, राइट। तो राइट और राइट दोनों का सेम प्रोनाउंसिएशन है, जैसा कि हमने पिछले वाले सेशन, पिछले वाले क्वेश्चन में देखा था। जो राइट था इसको भी हम राइट ही बोलते हैं, राइट ही बोलते हैं, लेकिन इसका, इसमें उस वाले राइट में, उस वाले राइट में क्या था, डब्ल्यू साइलेंट था। लास्ट वाले क्वेश्चन में डब्ल्यू साइलेंट था, यहां पर साइलेंट जैसी कोई चीज नहीं है, ये बात याद रखिएगा। तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा दोस्तों, राइट सही है, ठीक है ना। तो ये राइट एक संस्कार है और एक आपका सही, करेक्ट, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, ब्लू, क्या बोलेंगे इसको, ब्लू, ठीक है ना, इसको ब्लू कहा जाता है। ब्लू का मतलब हो ये ब्लू, ब्लो एक स्पेलिंग होगी, आपने देखा होगा, माफ कीजिएगा, पढ़ा होगा ब्लो। इसका मतलब होता है फूंक मारना, फूंक मारना, है ना, फूंकना, फूंक मारना, बबल उड़ाना, ठीक है ना। तो ये इसकी सेकंड फॉर्म है, ये इसकी सेकंड फॉर्म है, इसको हम ब्लो क्या कहेंगे, ब्लू, ठीक है, ब्लू। तो अब इसका होमोफोन ढूंढिए जरा, ये चार वर्ड है, क्या ऑप्शन ए होगा B L U E blue, या बी आर ई डब्ल्यू, तो इसको तो आप लोग आसानी से काट सकते हैं ना, क्रॉस कर दीजिए। ब्लू क्या ये होगा? नहीं होगा, इसको भी क्रॉस, क्योंकि ऊ की, बड़ा ऊ की जो है साउंड जो है एक तीव्र गति से निकल रहा है, जबकि यहां पर ई के साथ में डब्ल्यू साइलेंट होने के कारण, ठीक है, डब्ल्यू साइलेंट होने के कारण छोटा ऊ का साउंड बन रहा है। उसी तरह से ब्लू, तो यहां पर यू का साउंड अलग से आ रहा है, इसको भी क्रॉस आप कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाता है, ब्लू, ठीक है ना। तो एक ब्लू है, ब्लू फूक मारना, और एक है ब्लू आपका कलर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पेयर का होमोफोन। पेयर, पेयर, जी हाँ पेयर ही बोलेंगे इसको, पेयर, ठीक है, पेयर बोलेंगे। अब पेयर का होमोफोन चार वर्ड है आपके सामने, एक पे P A I R pair, जिसका मतलब होता है जोड़ी, एक P double O R poor, एक पी डबल ई आर और एक है पी ओ यू आर. इनका अर्थ आपसे इनका में से पूछा गया होमोफोन कौन सा होगा। ध्यान से अगर आप लोग पढ़ेंगे तो यहां पर भी ऑप्शन ए ही करेक्ट जा रहा है। क्या बात है यार, सब में ऑप्शन ए ही, ओके कोई बात नहीं, आप समझने पर फोकस कीजिएगा, है ना, ऑप्शन ए बी सी छोड़िए। तो पेयर आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा, पेयर, ठीक है, पेयर क्लियर है। तो एक पेयर है आपका जिसका मतलब होता है नाशपाती, एक फल है, संभवतः आप लोगों ने कभी ना कभी टेस्ट जरूर किया होगा इसको। और एक पेयर है मिस्टर एंड मिसेस जोड़ी। ये पेयर किसी का भी हो सकता है, किसी चीज का भी पेयर हो सकता है, जरूरी नहीं है कि ह्यूमन बींग्स का ही हो। क्लियर, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें सेंट का होमोफोन पूछा गया है और चार वर्ड दिए गए आपको, सेंट, सेंट। तो आगे सबसे पहले देखिए स्टार्टिंग साउंड कौन सा है, से, और लास्ट का है टी। अब यहां पर देखिए इसमें कौन सा प्रारंभिक से साउंड से से स्टार्ट होना चाहिए, लास्ट टी से होना चाहिए, कौन सा हो रहा है, क्या सेंड हो रहा है, ये डी आ चुका है, क्रॉस हो चुका है। सेंट, सेंट संभवतः ये करेक्ट होगा। ये सेंट्स, ये सासे हो रहा है, क्रॉस, तो ये तो स्पेलिंग ही बोल रही है, लास्ट में डी वाला शब्द आ रहा है। कौन सा करेक्ट हो गया, ऑप्शन बी यहां पर करेक्ट हो जाएगा, सेंट। सेंट that means किसी भी चीज को भेजा गया। ये भी सेंड का क्या है, ये फर्स्ट फॉर्म थी भेजने की, फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म इसका होमोफोन नहीं होगा, बल्कि इसका सेकंड फॉर्म जो इस वर्ब सेंड की जो सेकंड फॉर्म है, सेंड के बाद में सेकंड फॉर्म क्या हो जाती है, सेंट, तो सेंट ही सेंट का होमोफोन हो जाएगा। क्लियर है, एक सेंट है, क्या चल रहा है, फॉर्म, ठीक ठीक है, और एक सेंट है just like message, text, email, WhatsApp, कुछ भी जो आप सेंड करते हैं।
क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बियर। बियर का होमोफोन क्या होगा भाई? बियर का होमोफोन देखिए जरा, बेयर, बेरी, बोर या बोर्ड। तो सेम प्रारंभिक साउंड और लास्ट वाला साउंड। बेयर में, बेयर में प्रारंभिक साउंड कौन सा है? बे, और लास्ट वाला रा। सबसे पहले ऑप्शन को ये वाला जो टेक्निक है ना, प्रारंभिक साउंड की और लास्ट वाले साउंड की, ये टेक्निक आपको ऑप्शन को हटाने में आपकी बहुत मदद करने वाली है। ऑप्शन नीचे चलिए, डी से चलिए, क्या ये साउंड की शुरुआत बे से हो रही है और लास्ट आर आ रहा है, रा आ रहा है क्या? नहीं, बोर्ड। तो शुरुआत आपकी बी पे ओ की मात्रा के साथ हो रही है और लास्ट में साउंड जो है वो डी है, क्रॉस हो जाएगा। बोर, इसमें भी ओ के साथ शुरुआत हो रही, ये भी कैंसिल हो जाएगा। बेरी, बेरी शुरुआत तो ठीक थी लेकिन लास्ट वाला साउंड या पे खत्म हो रहा है, ये भी क्रॉस हो जाएगा। ऑटोमेटिकली आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। बेर, बेर का मतलब होता है वस्त्रहीन, कोई भी व्यक्ति वस्त्रहीन व्यक्ति, ठीक है ना, बिना कपड़ों का व्यक्ति। एक वेयर जिसे हम भालू कहते हैं और एक वेयर जिसे हम वस्त्रहीन व्यक्ति कहते हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये जितने भी वर्ड बता रहा हूं, हर एक वर्ड के आगे हिंदी का ट्रांसलेशन डालना, हालांकि गूगल ट्रांसलेट है, ये डालना भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि मीनिंग आप लोग ऐसे याद नहीं करते हैं, लेकिन हो सकता है क्वेश्चन के बहाने आप लोगों को कुछ मीनिंग याद रह जाए। कुछ मीनिंग भी अगर आप याद कर लेते हैं ना, एग्जाम में बहुत हेल्प होती है उनसे, बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। और ये क्वेश्चन ऐसे ही लगाए जाते हैं दोस्तों, इसलिए केयरफुली अगर आप सेशन को देख भी लेते हैं ना, उससे मान लीजिए कि मैक्सिमम कंटेंट आपके मस्तिष्क में प्रवेश कर जाएगा। बचा खुचा सेशन कंप्लीट होने के बाद में पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन लगा लिया, मान लीजिए कि हंड्रेड परसेंट आपके मस्तिष्क में घुस गया वो। उसके बाद कोई जरूरत नहीं आपको पढ़ने की, सिर्फ एग्जाम के just one day before one day आपको रिवीजन लगाना है, आपका हंड्रेड परसेंट काम हो जाएगा। चलिए यहां पर भी एक आ, दिया गया है ब्लू, क्या ब्लू, और इसका पूछा गया है आपसे होमोफोन, तो इसका हो जाएगा ब्लू, ब्लू, ठीक है ना, ब्लू। क्लियर है, सेम है, रिपीट भी कह सकते हैं आपको, रिपीटेशन, क्योंकि उससे पहले जो ये ब्लू था, ये ब्लू था, ये क्वेश्चन में था और ये ब्लू हमारा ऑप्शन में था। सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है, क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है ना, बस चेंज हो चुका है। और ये इसलिए रिपीट हुआ है ताकि आप लोगों को ये समझ आ जाए कि जरूरी नहीं है कि जिस फॉर्मेट में मैं आपको यहाँ क्वेश्चन दे रहा हूं एग्जाम में भी उसी फॉर्मेट में आएगा। हो सकता है कि ऑप्शन भी आपके सब सेम रहे, क्योंकि पांच ऑप्शन है आपके पास में, एक क्वेश्चन में है और चार, चार ऑप्शन यहां पर है। इन चार में से कोई सा भी वो ऊपर उठा के रख सकता है। मतलब ये कि ऑप्शन में जो आंसर है उसको क्वेश्चन बना सकता है और क्वेश्चन वाले को आपके आंसर वाले ऑप्शन में डाल सकता है। तो अदला बदली भी वो करके आपसे पूछ सकता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा।
ठीक है ना, इस बात का भी ध्यान रखना। इसीलिए कहा मैंने कि सभी जितने भी ऑप्शन है ना सबको केयरफुली देखना, केयरफुली पढ़ना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है होल का। होल, होल का होमोफोन क्या हो सकता है? H O L E hole, जिसका मतलब होता है किसी प्रकार का कोई छेद। एक है हॉल ढोना, एक है हल और एक है हॉल। तो ये सी और डी तो पूरी तरह कैंसिल। हॉल तो इसमें भी साउंड देखिए, यहां पर हॉल, हॉल और हॉल साउंड डिफरेंट आ रहा है। अरे खुद बोल करके देख लीजिए, अपने आप पता चल जाएगा। ऑप्शन ए यहां पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। एक होल का मतलब होता है संपूर्ण, कंप्लीटली, और एक होल छेद। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका पीस, जिसका मतलब आप सभी अच्छे से समझते हैं। हर एक को अपने जीवन में आकांक्षा होती है पीस की, शांति की, ठीक है। इसका होमोफोन पूछा गया है, कौन सा होगा? पीस, पीस, पाइस या पिल। तो पाइस और पिल तो पूरी तरह से इरेज हो जाएंगे, बचेंगे दो आपके पास में, पीस और पीस। तो सेम जो साउंड आपका देगा वो देगा ऑप्शन ए, पीस, जिसका मतलब होता है कोई एक टुकड़ा, किसी का भी एक टुकड़ा, ठीक है। तो एक पीस है आपकी शांति और एक पीस है किसी का भी एक टुकड़ा, ठीक है ना। क्योंकि ये इस टाइप के क्वेश्चन है दोस्तों, अगर इसमें आपने एक क्वेश्चन भी अच्छे से समझ लिया तो आपको इस टॉपिक की पूरी मेथड समझ आ जाती है। उसके बाद किसी क्वेश्चन को समझाने के लिए हमें मेहनत करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। अब उसके बाद तो सिर्फ एक ही उद्देश्य रह जाता है कि आपको हम लोग जो है कंटेंट प्रोवाइड कर दें, और मैं अब वही कर रहा हूं। स्टार्टिंग में मैं आपको समझा चुका हूं और आप कंप्लीटली समझ चुके हैं कि होमोफोन में किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, क्या मेथड होती है क्वेश्चन पूछने की और आंसर देने की क्या मेथड होगी, कि साउंड मैच होना चाहिए, बाकी से कोई मतलब ही नहीं है, कुछ भी उसका अर्थ निकले, कुछ भी उसकी स्पेलिंग हो, बस कंडीशन है साउंड की, साउंड सेम होगा, होमोफोन के सारे क्वेश्चन आप धड़ाधड़ लगा करके आओगे एग्जाम में, ठीक है। तो नेक्स्ट जो आपका वर्ड है वो है बाय। बाय सभी जानते हैं, बाय का मतलब होता है खरीदना, है ना। तो इसका होमोफोन मैं आपको बता दूं, ये दोनों ही वर्ड है, ये दोनों ही वर्ड है, ए और बी दोनों ही राइट ऑप्शन हो सकते हैं। जो भी आपको एग्जाम में मिल जाए धड़ाक से आप उसको ऑप्शन में चूज कर लीजिए, ए को भी बी को भी, दोनों मिल जाए तो बिल्कुल कर लीजिए। ऑप्शन सी में अगर ये कह दिया जाए कि ए और B both are correct, A and B both are correct, तो सी को चूज कर लीजिए, क्लियर है। और अगर मान लें कि आपको सिर्फ ऑप्शन ए अर्थात बी वाई बाय मिले तो भी आपका राइट ऑप्शन होगा, और बी वाई ई बाय मिले तो भी आपका राइट ऑप्शन होगा।
ठीक है, अब हो सकता है कि ये बाय यहां पर क्वेश्चन में पहुंच जाए और ये बाय नीचे आ जाए, या हो सकता है ये बाय, ये वाला बाय अलविदा वाला बाय क्वेश्चन में पहुंच जाए और बाकी ये नीचे आ जाए। कुछ भी अल्टा बल्टी हो सकती है, उससे कंफ्यूज मत होइएगा। इस दोनों में से कोई सा भी आप राइट ठोक सकते हो, कोई बिना किसी हेडेक के। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which word is a homophone for a break. Break, break का मतलब क्या होता है आप पहली बात ही जानते हैं, किसी भी चीज को ब्रेक कर देना, तोड़ देना। इसका होमोफोन क्या, होमोफोन क्या होगा? एग्जैक्टली ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ब्रेक। बाकी को आप खुद बोल करके देख लीजिए अपने आप। मैंने क्या बताया आपको, एक स्टार्टिंग वाला साउंड चेक कीजिए, एक लास्ट वाला साउंड देखिए, दोनों को मैच कीजिए सभी वर्डों के साथ में, कहीं ना कहीं कंफ्यूजन हो जाएगी। या तो स्टार्टिंग वाला साउंड मैच नहीं होगा या लास्ट वाला साउंड मैच नहीं होगा, और बाई चांस दोनों साउंड भी अगर मैच हो गए किसी वर्ड में तो बीच में कहीं ना कहीं गड़बड़ होगी, आ उ का वर्ड आ जाएगा, साउंड आ जाएगा, माफ कीजिएगा, ठीक है ना। तो उन चारों में से एक ही ऐसा वर्ड होगा जिसको कंप्लीटली बोलने में हमें सेम साउंड प्रोड्यूस करेगा, जैसा कि क्वेश्चन वाले वर्ड में पूछा गया है, जस्ट लाइक ब्रेक और एक ब्रेक, ब्रेक मतलब गाड़ी में ब्रेक लगाने वाला ब्रेक है ना, रोकना। क्लियर है? तो हिंदी मीनिंग रोकना लिखा हुआ है, तो इस पे एकदम इस पर सटीक रूप से मत जाइएगा। रोकना मतलब एक स्टॉप करना भी हो जाता है, लेकिन ब्रेक का मतलब होता है एक गाड़ी में जिस प्रकार का ब्रेक लगाया जाता है किसी भी स्थिति को, किसी भी कंडीशन को अपने जो है ना कंट्रोल में लाने के लिए, ठीक है, किसी भी स्थिति को कंट्रोल में लाने के लिए ब्रेक किया जाता है, उसको लगाया जाता है। तो एक ब्रेक है, ठीक है, घूसा मार के तोड़ देना, और एक ब्रेक है आपका गाड़ी में ब्रेक लगाना। क्लियर? नेक्स्ट है फ्लावर, स्टार लगा हुआ है, इसको चेक कर लीजिए। स्टार जहां पर स्टार दिखे इस क्वेश्चन में समझ लीजिए वो रिपीट है, उसको आपको नहीं पढ़ना है, रिपीट हुआ है क्वेश्चन। और हाँ, लास्ट में कल वाले सेशन में मैंने दोस्तों आपको सेशन लिया था आप लोगों का कल होमोनिम्स वाला, उसमें क्वेश्चन नंबर फाइव को मैं रीचेक करवा रहा हूं, और क्वेश्चन नंबर फाइव में जो आंसर था उसमें दोस्तों हमने ऑप्शन सी को चूज किया था जो कि गलत था। मैं आज उसको ठीक करवा रहा हूं, ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी उसका करेक्ट होगा, ऑप्शन बी फ्लोर, जिसका मतलब आटा होता है, है ना। ऑप्शन बी सही होगा, ऑप्शन सी सही नहीं होगा। कल वाले सेशन में मैंने ऑप्शन सी आपको राइट आंसर लगवाया था जो कि गलत है, उसको रीचेक कर लीजिएगा, उसको ठीक कर लीजिए, है ना। क्वेश्चन नंबर सत्रह भी रिपीट हुआ है, डिस्कस हम कर चुके हैं। एटीन भी, ओहो हो क्या है यार, चलिए नाइनटीन, थैंक गॉड कि नाइनटीन रिपीट नहीं हुआ है। यहां पर एक नया वर्ड दिया गया है हेयर, और इसका सिनोनिम होगा हेयर, ठीक है। अरे ऊपर वाला ही ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा, है ना। एक हेयर आपके बाल और एक खरगोश।
कुछ भी नहीं है समझाने जैसा। एक राइट लिखना कौन सा होगा दोस्तों? Exactly write, W silent, W silent, बाकी सब वर्ड सेम रहेंगे आपके, ठीक है। राइट और एक ये राइट, आ, इस राइट का हिंदी मीनिंग अगर आप गूगल पे सर्च करोगे ना तो एग्जैक्टली नहीं मिलेगा। राइट से कुछ यूरोपीय जैसे कहें कि यूनानी विद्वानों के नाम आपको मिल जाएंगे, क्योंकि राइट एक उपाधि भी होती है। लेकिन हम यहां पर राइट देख रहे हैं, ये राइट देख राइट की एक उपाधि भी होती है, लेकिन राइट जो है किसी एक कंडीशन में यूज किया जाता है, विशेष करके किसी कारीगरों की कंडीशन में। कारीगर जो होते हैं ना काम करने वाले, उन कारीगरों की कंडीशन में इस राइट को यूज किया जाता है, ठीक है। तो इस राइट का मतलब लिखना और एक राइट है आपका कारीगर वाला। तो ये कुछ वर्ड थे जिन्हें आपको ध्यान रखना है, एक भी वर्ड को आपको मिस आउट नहीं करना है कि ऐसा नहीं है कि यार छोड़ देते हैं इस वर्ड को, चलेगा। कोई सा भी क्वेश्चन, ट्वेंटी क्वेश्चन मैंने बताया, उसमें से तीन चार क्वेश्चन तो आपको मैच ही हो गए हैं, जो पहले पढ़ा चुका हूं मैं वही वापस रिपीट हो गए। तो कितने बचे यार, पंद्रह सोलह क्वेश्चन मात्र आपके बचे, सोलह सत्रह क्वेश्चन बचे हुए। इनको तो आप ठीक से कर ही सकते हो, ज्यादा क्वेश्चन भी नहीं दे रहा हूं। तो थोड़ा सा ना फोकस्ड हो जाएंगे तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि फोकस्ड होने का टाइम ये मान लीजिए लाइफ में एक ही बार मिलता है। ये मत सोचिए एग्जाम बार बार आता है, फोकस्ड होने का टाइम लाइफ में एक ही बार मिलता है। एग्जैक्टली हाँ, आप दोबारा एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन मुझे ये बताइए क्या आप दो हज़ार चौबीस में फिर से कभी एग्जाम दे पाएंगे? अगर आप 3rd year में हैं, दो हज़ार चौबीस के एग्जाम फेस करने वाले हैं, ये बताइए अगर आप फेल हो गए, जैसे जिन बच्चों का भी ये बोलना है कि हम फिर से एग्जाम दे लेंगे, तो क्या दो हज़ार चौबीस का फिर से एग्जाम दे पाओगे आप? एग्जैक्टली नहीं दे पाओगे, संभवतः आप दो हज़ार पच्चीस में एग्जाम दोगे। तो दो हज़ार चौबीस को तो आप मिस कर दिया ना आप लोगों ने, एक साल पूरा खत्म लाइफ का, है ना। तो इसलिए दोस्तों थोड़ा सा फोकस्ड हो जाइए। बीए यार चलिए छोड़िए, आज भाषण देने के वैसे मूड में है नहीं आज। तो नेक्स्ट सेशन में ये होमोनिम वाला टॉपिक हमारा पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। ये होमोफोन, अरे माफ कीजिएगा होमोग्राफ, कल हमारा ये होमोनिम, होमोफोन, होमोग्राफ ये कंप्लीट पूरा एक जो पैकेज था आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद में हम आइटम्स पर हम नेक्स्ट सेशन में, मतलब लेक्चर नंबर चौदह में आइटम, आई थिंक ये आइटम वाला सेशन होगा। तो ज़्यादा सेशन अब नहीं बचे हैं, ती, दो तीन सेशन मात्र, तीन या चार सेशन मुश्किल से होने वाले हैं। आपकी सीरीज भी कंप्लीट होने वाली जल्दी ही। ओके फ्रेंड्स, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, अगले सेशन में मिलते हैं। जिन दोस्तों को भी अभी किसी को व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने में प्रॉब्लम आ रही हो, उनको मेरा कहना ये होगा कि आप लोग अगर व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन, क्योंकि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में भी बताया था कि लिमिट कंप्लीट हो, क्योंकि एक व्हाट्सएप ग्रुप की लिमिट होती है एक हज़ार चौबीस मेंबर।
सामान्य ग्रुप की। अब चूंकि मैं आपसे कोई चार्जेस तो कर नहीं रहा हूं, चार्जेस करते तो बिजनेस क्लास में उसका जो है हम ग्रुप बनाते तो वहां पर अनलिमिटेड हो जाता आपका, लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आपसे रहती ही रहती है, तो इसलिए मैंने कोई चार्जेस वहां नहीं रखा था आप लोगों को ज्वाइन करने का। तो कुछ व्हाट्सएप ग्रुप की, जैसे बीए फर्स्ट ईयर में व्हाट्सएप ग्रुप में रीच आउट हो चुका है, मेंबर फुल हो चुके हैं, सेकेंड ईयर में भी लगभग फुल हो चुके हैं, थर्ड ईयर में आई थिंक कि कुछ मेंबर अभी भी है, तो आप लोग ज्वाइन करके देख लीजिए। अगर आप करंट में वीडियो देख रहे हैं तो समथिंग अभी तो आप ज्वाइन कर पाएंगे, लेकिन अगर आप दो महीने छह महीने बाद अगर सेशन को देख रहे हैं तो संभवतः आप थर्ड ईयर के ग्रुप को ज्वाइन नहीं कर पाएंगे, तब तक लिमिट कंप्लीट क्रॉस हो चुकी होगी। तो उसके लिए मैं आगे कोई और ऑप्शन दूंगा आप लोगों को, लेकिन तब तक फिलहाल आप जो है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके भी आप हमारे डेली नोटिफिकेशन ले सकते हैं, आपको इजीली आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, आपको नोट्स भी आपको वहीं पर प्राप्त होती रहेगी। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक बने रहने के लिए। और फिर से रिपीट करवा दूं, फिर से याद दिला दूं, लाइक जरूर कर दिया करें सेशन को कृपया करके। सभी स्टूडेंट जिनके लिए भी आपको लगता है ना, देखिए अगर आपको लगता है तो ही बोलता हूं मैं, अगर आपको लगता है कि सेशन हमारा सेशन आपके लिए हेल्पफुल है, आपकी कुछ हेल्प कर पा रहा हूं मैं, तो कम से कम सेशन को लाइक जरूर कर दे। मैं शेयर का भी बोलता हूं आप लोगों से, लेकिन आ, वो तो फोर्सली हो जाएगा, बट इट्स ओके, आप लाइक और सब्सक्राइब भी कर देंगे ना, चलेगा, इतना ही बहुत है। Thank you then friends, thank you.